हेलो दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि मा का दूद बच्चे को स्वस्त रखता है और इसके अलावा स्तन पान के बहुत सारे फाइदे हैं, जिनके बारे में हमने अपने पिछले वीडियो में बात करी थी आज के इस वीडियो में हम आप से शेय करेंगे तीन घरेलू उपचार जिससे मा के दूद में वृद्धी होती है पहला उपचार तो इसके लिए हमें चाहिए एक चमश भूना जीरा पाउडर और एक ग्लास गरम दूद जीरा पाउडर को गरम दूद में मिलाकर रात को सोते समय पिए इससे दूद की मातरा में बहुत वृद्धी होती है दूसरा उपचार तो इसके लिए हमें चाहिए एक चमश सौफ और एक छोटा ग्लास गरम पानी सौफ को गरम पानी में मिलाकर आदे गंटे के लिए रख दीजिए आदे गंटे के बाद इसे चान कर पी ले इसका सेवन दिन में दो बार कीजिए इससे अच्छी मात्रा में दूद बनेगा तीसरा उपचार इसके लिए हमें चाहिए एक चमच मेथी और एक ग्लास पानी मेथी को हम पानी में डाल कर रात भर के लिए रख देंगी सुभर उठकर वही पानी मेथी के साथ अच्छे से खौला लेंगे फिर इसे चान कर चाई की तरह सुभर पी लीजिए इससे दूद की मातरा तो बढ़ेगी ही साथ में गैस की समस्या से भी आराम मिल जाएगा जिन माओं को डाइबिटेज या आस्थमा है वो इस उपचार का सेवन ना करें याद रखें कि इस समय अधिक मातरा में पानी पियें और हेल्दी खाना खाएं तो दूस्तों ये था हमारा आज का वीडियो अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि और माओं को भी हमारे इस वीडियो से मदद मिल सके